हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, good morning. specialGurujiGm में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक तथा शेयर ज़रूर कर लीजिए ताकि मेरे और भी वीडियो का लाभ आप तक मिल सके। फ्रेंड्स, आइए हम लोग देखते हैं उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के ANSWER KEY को लेकर के बहुत बड़ा सवाल। फ्रेंड्स, ये देखिए, UP S E S S B P G T ANSWER KEY पर उठे सवाल, कई प्रश्नों के सही उत्तर के दो विकल्प। ये देखिए, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन board U P S E S S B की ओर से पीजीटी की जारी की गई ANSWER KEY के कई उत्तरों को विशेषज्ञों ने गलत बताया है। उनका दावा है कि कई सवालों में भी भ्रामक स्थिति है। ये देखिए, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड UPSESSB की ओर से पीजीटी की जारी की गई ANSWER KEY के कई उत्तरों को विशेषज्ञों ने गलत बताया है। उनका दावा है कि कई सवाल में भी भ्रामक स्थिति है। कुछ तो ऐसे भी सवाल हैं जिनके दो दो उत्तर सही हैं। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में हिंदी एवं आधुनिक भारतीय भाषा के assistant professor doctor Pramod Kumar Mishra ने इस महत्वपूर्ण परीक्षा में इस तरह की गड़बड़ियों को हिंदी का अपमान बताया है। प्रश्न संख्या छः में पूछा गया है कि रीतिकाल को सर्वप्रथम श्रृंगार काल नाम रखने का सुझाव किसने दिया। प्रश्न तेईस, निम्न में से कौन सा शब्द उत्तर का विलोम नहीं है। प्रश्न चौबीस, फूल म र प मरे न बासु, यह प्रसिद्ध उक्त किस कवि की है। दावा है कि इसमें आयोग का उत्तर गलत है। इसी तरह प्रश्न चौंतीस, निम्नलिखित में अव्ययी भाव समास का उदाहरण है। रातों रात, कपड़छन, मनमाना, ठकुर सुहाती, इसमें दो विकल्प सही हैं। प्रश्न अठहत्तर, एक तत्सम शब्द है। डाकनी, तेल, न्यौछावर, तर्जनी, इसमें तीन विकल्प तत्सम हैं। प्रश्न पंचानवे, संत साहित्य के संबंध में कौन सा कथन उचित नहीं है। प्रतीत होता है, इसमें बोर्ड का ग-, उत्तर गलत है। प्रश्न अट्ठानवे, शैशव के सुंदर प्रभात का मैंने नव विकास देखा, यौवन की मादक लाली में यौवन का हुलास देखा, पंक्तियाँ किसके द्वारा लिखी गई हैं। इसमें बोर्ड का उत्तर गलत है।
ये देखिए, इसी तरह 121 नंबर प्रश्न है, भारत के गवर्नर जनरल को पद की व्यवस्था कर प्राविधान सर्वप्रथम किसने, किसके द्वारा दिया गया? में आयोग ने चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन को सही माना है, जो कि गलत है। सही उत्तर चार्टर एक्ट 1833 का दावा है कि दावा किया गया है। प्रश्न तिहत्तर में पूछा गया है कि न्याय, न्यायिक पुनर् पुनरावलोकन की शक्ति प्राप्त है। सही उत्तर सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों को प्राप्त है, जबकि आयोग ने सर्वोच्च न्यायालय सही माना है। डॉक्टर प्रमोद कुमार मिश्र ने कुछ प्रश्नों को जिक्र करने के साथ अपने दावे को तथ्य के साथ सही बताया है। उनके अनुसार प्रश्न संख्या बारह में पूछा गया है कि छोटी हल्की गोल और किनारेदार थाली दिखाओ। वाक्य वाक्य में अपेक्षित है। साक्ष्य के साथ उनका दावा है, इस प्रश्न का कोई भी विकल्प सही नहीं है। इसी तरह प्रश्न संख्या सत्रह में पूछा गया है कि किस वाक्य में एक वचन का प्रयोग हुआ है। उनके मुताबिक इस प्रश्न के उत्तर में दो विकल्प सही हैं। पूछा गया है कि किस वाक्य में एक वचन का प्रयोग हुआ है। उनके मुताबिक इस प्रश्न के उत्तर में दो विकल्प सही हैं। प्रश्न संख्या उन्नीस में उल्लिखित पंक्तियों के रचनाकार के नाम का उत्तर भी आयोग ने गलत दिया है। प्रश्न संख्या छब्बीस में श्री मधो स्वामी तुलसीदास जी की रचना का शुद्ध शीर्षक श्री रामचरितमानस है, रामचरितमानस नहीं है। उनका दावा है कि प्रश्न संख्या सत्ताईस के तीन उत्तर सही हैं। प्रश्न संख्या बयालीस में उपन्यास और उनके लेखकों के सुमेलन के क्रम में भैया दास की माड़ी भीष्म साहनी लिखा है, जबकि भीष्म साहनी की रचना का नाम मैया दास की माड़ी है, न कि भैया दास की माड़ी। इस प्रकार इसमें दो उत्तर सही होने का दावा किया गया है। इसके अलावा प्रश्न संख्या चौवालीस में फूल म मरे पै मरे न बासु की पंक्ति के लेखक लेखन का नाम आयोग ने कबीर दास को माना है, जबकि उनका दावा है कि प्रसिद्ध पंक्ति मलिक मोहम्मद जायसी की है। प्रश्न संख्या तिरपन के उत्तर को भी गलत माना, गलत होने का दावा किया गया है। इसमें पूछा गया कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है, जबकि चयन बोर्ड ने हजारी प्रसाद द्विवेदी का कथन माना है। ऐसे ही प्रश्न संख्या अट्ठावन का उत्तर ब्रज होगा, जबकि आयोग ने अवधि दिया है। डॉक्टर प्रमोद कुमार मिश्र ने दर्जन भर से अधिक और प्रश्नों व बोर्ड की उत्तरमाला में दिए गए उत्तर में भी दोष माना है। मामले पर चयन बोर्ड के उप सचिव नवल किशोर का कहना है कि विषय विशेषज्ञों ने पेपर सेट किए हैं, इसमें किसी तरह की आपत्ति होने पर ऑनलाइन आपत्ति दाखिल करने का मौका अभ्यर्थियों को दिया गया है। विषय विशेषज्ञ की समिति को अगर अभ्यर्थियों की आपत्ति सही लगेगी तो उत्तर संशोधित कर अंक जोड़ा जाएगा। फ्रेंड्स, वीडियो में बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड मॉर्निंग, टेक केयर।